हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class 11th chapter 3। Chapter 3 के अंदर हमारे पास क्या है, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन। ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस के बारे में आपने 10th क्लास में भी पढ़ा है। हमारे पास 6 ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज होती हैं, ठीक है। उन 6 ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज के कुछ फॉर्मूले दिए हुए हैं जो शायद आपने कुछ 10th क्लास में पढ़े हैं, कुछ अब नए फॉर्मूलेज पढ़ोगे। उससे पहले देखते हैं हम ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन की जो एक्सरसाइज 3.1 है उसके अंदर आपको क्या-क्या दिया गया है, सिर्फ उसी का introduction है 3.1 का। introduction देखो, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन एक सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, रेडियंस। रेडियंस होता क्या है, पहले हम पढ़ेंगे कि रेडियंस क्या है। Radians is an angle. Radians क्या है हमारे पास, एक एंगल है। Subtend at the centre of circle, जो कहाँ सबटेंड करता है, at the centre of a circle, एक सर्कल के सेंटर पे, by an arc length equal to the radius of the circle. और एक इक्वल लेंथ होती है किसकी, centre of circle by an arc, एक आर्क है length equal to the radius of circle. एक हमारे पास क्या है, आर्क है ए बी, और उसकी जो लेंथ है वो हमारे पास किसके इक्वल है, सर्कल की रेडियस के equal of the angle in the figure. इस फिगर के अंदर से हमें ये पता चलता है। देखो एंगल ए ओ बी हमारे पास किस पे एंगल ओ पे, ए ओ बी किसके इक्वल है, 1 रेडियंस के। रेडियंस के इक्वल है हमारे पास कितनी, 1 रेडियंस के। When A B is equal to, A B हमारे पास क्या है, radius of the circle. Radius of the circle क्या है हमारे पास, A B, and O is the centre of the circle. O हमारे पास क्या है, सेंटर ऑफ सर्कल। फिर हम पढ़ेंगे रेडियंस के बारे में कि रेडियंस का कैसे यूज करते हैं, रेडियंस को डिग्री में कैसे कन्वर्ट करेंगे, डिग्री को रेडियंस में कैसे कन्वर्ट करेंगे, उसके बारे में। फर्स्ट है इन इस सर्कल ऑफ रेडियंस आर, एक सर्कल है जिसकी रेडियस हमारे पास क्या दी हुई है, आर, एट द सेंटर, किससे, सेंटर से। <clears throat> And if an arc of, देखो इस in a circle of radius R, एक सर्कल की रेडियस आर दी हुई, if an arc of length L, उसकी लेंथ क्या दी हुई है, L, subtend an angle theta, और किस पे सबस्टेंड करता है, मींस कितने का एंगल बनाता है, थीटा का, थीटा रेडियंस का, एट द सेंटर, किस पे, सेंटर पे एक एंगल बनाता है। तो उसका हमारे पास फॉर्मूला क्या है, length of arc, A B जो हमारे पास आर्क है इसकी लेंथ निकालने का क्या फॉर्मूला है, R multiply theta. R means हमारे पास रेडियस ऑफ सर्कल और थीटा मीन्स हमारे पास एंगल ऑफ Angle of centre centre पे जो भी हमारे पास सबस्टेंडेड एंगल है, ठीक है। अब देखो ये तो हमारे पास किसका फॉर्मूला है, लेंथ ऑफ आर्क का। उसके बाद आता है हमारे पास रेडियंस मेजर। जो रेडियंस है वो कैसे मेजर करता है, पाई रेडियंस किसके इक्वल होता है, 180 के। और 1 रेडियन किसके इक्वल हो जाएगा, अगर हमें यहाँ से 1 रेडियन निकालना है तो क्या आ जाएगा, 180 डिवाइडेड बाई पाई, ठीक है। अब उससे हम देखते हैं रेडियंस मेजर, रेडियंस में कन्वर्ट कर रहे हैं किसको, डिग्री को। अगर डिग्री को रेडियंस में कन्वर्ट करना है तो कैसे निकालेंगे, degree multiply pi by 180। इसको सॉल्व करने से जो भी आएगा वो क्या आ जाएगा हमारे पास, रेडियंस मेजर। उसके बाद सेकंड है डिग्री मेजर। अगर डिग्री में कन्वर्ट करना है तो इसी फॉर्मूले से कन्वर्ट कर देंगे, इसको इधर लेके आएँगे क्या आ जाएगा, पाई बाई 180 और उधर क्या रहेगा, डिग्री। वही है डिग्री मेजर किसके इक्वल होता है, रेडियंस मल्टीप्लाई 180 अपॉन पाई। अब देखो उसके बाद आता है हमारे पास 1 डिग्री, ये हमारे पास किसके इक्वल होता है, 60 मिनट्स के। जैसे हम रेडियंस में और इसमें कन्वर्ट करेंगे ना तो हमारे पास 1 किसके इक्वल आ जाएगा, 60 मिनट्स के। और इसको हम कैसे लिखते हैं, 60 dash and 1 minute is equal to 60 second. फिर उसके बाद अभी तो 60 मिनट थी, उसके बाद फिर 1 मिनट होगी, 1 मिनट किसके इक्वल होती है, 60 सेकंड के। उसकी नोटेशन क्या है, 60 और डबल डैश। ये है हमारे पास Exercise 3.1 का introduction, जो कि अब हम इसके अंदर यूज करेंगे। देखो कैसे, Exercise 3.1, question number first, find the radians measure to degree. हमें किसमें कन्वर्ट करना है, रेडियंस में कन्वर्ट करना है। किसको, डिग्री को। डिग्री को रेडियंस में कन्वर्ट करना है। कैसे, सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, 25 डिग्री, 25 डिग्री। और 1 डिग्री किसके इक्वल होता है, आपको दिया हुआ है कि 1 डिग्री किसके इक्वल होता है, पाई बाई 180 रेडियंस। किसके इक्वल होता है, 1 डिग्री पाई बाई 180 रेडियंस। हमें किसको कन्वर्ट करना है, 25 degree. 25 degree is equal to 25 multiply, और क्योंकि ये तो 1 डिग्री है और 25 निकालेंगे तो मल्टीप्लाई कर देंगे इसको हम, 25 मल्टीप्लाई पाई बाई 180, 5 से कैंसिल हो जाएगा, 5 5 जा 25, 5 3 जा 15 और हमारे पास कितना आएगा 3 और 0 30, 5 6 जा 30, कैंसिल होके क्या आया 5 पाई बाई 36 रेडियंस, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या है, माइनस फोर्टी सेवन डिग्री और 30 मिनट्स। अब हम इसमें इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखो minus forty seven degree thirty minutes, इसको हमने कन्वर्ट किया minus forty seven as it is, thirty minutes है ये हमारे पास किसके इक्वल होता है, थर्टी बाई सिक्सटी के, क्योंकि 1 मिनट में कितनी होती है, सिक्सटी सेकेंड होते हैं हमारे पास। तो थर्टी मिनट है, अपॉन में आ जाएगा ना हमारे पास तो thirty multiply one by sixty, thirty by sixty, thirty by sixty को कैंसिल करें, क्या आएगा वन बाई टू डिग्री। इसको हमने फ्रैक्शन में ओपन कर दिया, फोर्टी सेवन टू या ninety four plus one ninety five by two, ये हमारे पास आया minus ninety five by two is equal to, इसको हम कैसे लिख सकते हैं minus ninety five by two, ये तो हमारे पास डिग्री, इसको रेडियंस में कन्वर्ट करेंगे तो पाई बाई वन एट्टी, फिर हम इसको कैंसिल कर देंगे, कैंसिल होके क्या आ जाएगा minus nineteen pi upon thirty six two या सेवेंटी टू रेडियंस। नेक्स्ट है टू फोर्टी डिग्री, टू फोर्टी और डिग्री को कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं पाई बाई वन एट्टी, जीरो से जीरो कैंसिल, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा twenty four, four pi by three radians. Next है five twenty degree, five twenty multiply pi by one eighty, zero से जीरो कैंसिल, टू नाइन जा टू से ट्वेंटी सिक्स पे कैंसिल हो जाएगा, twenty six pi by nine radians. Next question में हमारे पास क्या है, find the degree measure of the radians. किसको किसमें कन्वर्ट करना है हमें, find the degree measure, degree measure find करेंगे किससे, रेडियंस से। रेडियंस को कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा eleven by sixteen, one radian किसके इक्वल होता है वन एटी बाई पाई के इक्वल होता है। अब यहाँ पे कितना है इलेवन बाई सिक्सटीन, तो इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे eleven by sixteen multiply one eighty by pi, eleven by sixteen as it is और one eighty as it is. Pi का हमारे पास वैल्यू क्या होती है ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो twenty two by seven, twenty two नीचे आ जाएगा, सेवन ऊपर आ जाएगा हमारे पास। फिर हमने कैंसिल कर दिया, इलेवन वन जा इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, टू से हमने कैंसिल कर दिया नाइनटी पे आ जाएगा, फिर टू एट जा सिक्सटीन, टू से कैंसिल किया फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सेवन की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा थ्री हंड्रेड फिफ्टीन बाई एट। अब हमारे पास ये क्या आ गया डिग्री, इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे इसके अंदर मिनट और सेकंड में, ये मैं आपको समझाती हूँ। देखो 315 को हम डिवाइड करेंगे, इसको हम किससे डिवाइड करेंगे एट से, एट से हमने डिवाइड किया, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, अब इलेवन, इलेवन में से फोर जाएगा क्या आएगा सेवन, इधर से आ जाएगा एट नाइन जा सेवेंटी टू, हमारे पास क्या आएगा थ्री आ जाएगा यहाँ पे। अब देखो ये तो हमारे पास क्या आया थर्टी नाइन डिग्री, क्या आ गया थर्टी नाइन डिग्री। उसके बाद हमारे पास रिमाइंडर में क्या क्या बचा है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं thirty nine fraction three by eight, ये हमारा कन्वर्ट हो चुका है, इसको तो हमने कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद हमारे पास कौन बचता है थ्री बाई एट। अब हम किसको करेंगे थ्री बाई एट को कन्वर्ट करेंगे। थ्री बाई एट को हम कन्वर्ट कैसे करेंगे ये मैं आपको बताती इसको हम फिर से वही जो हमारे पास फॉर्मूला था ना कि 60 मिनट्स वाला, वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई में कौन कर देंगे, फिर से हमें 60 कर देंगे। दोनों की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा, 60 की और 3 की। पहले कैंसिल कर दो, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फिफ्टीन और थ्री की multiply forty five by two, forty five को डिवाइड करो फिर टू से, टू से करेंगे टू टू जा फोर, फिर फाइव आ जाएगा, टू टू जा फोर, फाइव में से फोर जाएगा वन। इसको हम कैसे नोट कर सकते हैं, twenty two fraction one by two. अब देखो थ्री बाई एट को हम कन्वर्ट करके कहाँ तक ले आए, ट्वेंटी टू फ्रैक्शन। तो यहाँ से हमारे पास कितना आया था, थर्टी नाइन डिग्री। अब इससे हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी टू मिनट। उसके बाद हमारे पास क्या बचता है, वन बाई टू। फिर से वन बाई टू को ऐसे ही कन्वर्ट करेंगे, मल्टीप्लाई सिक्सटी कर देंगे, टू से कैंसिल होके थर्टी आ जाएगा और क्या आ जाएगी, थर्टी सेकेंड। ये हमारे पास चेंज होके आएगा thirty nine degree twenty two minutes and thirty seconds. इसी तरह से हम इसको कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास second minus four radians. Minus four radians को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, माइनस फोर रेडियंस को कन्वर्ट करने के लिए one eighty by pi, one eighty by pi कर दिया, minus four multiply one eighty pi का हमने क्या किया, seven by twenty two, change कर दिया ना पाई को, ट्वेंटी टू बाई सेवन है नीचे है इसलिए कन्वर्ट कर देंगे seven by twenty two, two two जा फोर, टू से इलेवन पे कैंसिल होगा, टू सेवन और वन एट्टी की मल्टीप्लाई आ जाएगी minus two thousand five hundred twenty divided by eleven. अब हम इसको कन्वर्ट करेंगे उसी मेथड से, टू फाइव टू जीरो, इसको हम किससे डिवाइड करेंगे, इलेवन से। इलेवन से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, फाइव में से टू जाएगा थ्री, ये आ जाएगा हमारे पास इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, क्या आएगा टेन, फिर जीरो आ जाएगी, इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन, वन आ जाएगा। इसको मैंने लिखा two hundred twenty nine one by eleven, ये हमारे पास क्या आ चुका है, डिग्री में आ गया। इसको तो मैंने यहाँ किया नोट कर लिया टू ट्वेंटी नाइन डिग्री। उसके बाद हमारे पास क्या बचा, वन बाई इलेवन। फिर क्या करेंगे, one by eleven multiply sixty, cancel नहीं होता तो इलेवन से डिवाइड करेंगे सिक्सटी को, इलेवन से डिवाइड किया, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, कितना आ जाएगा फाइव। इसको हम क्या लिख सकते हैं, five fraction five by eleven. तो फाइव हमारे पास क्या आ गई, इसकी मिनट आ गई। फिर से क्या बचेगा, फाइव बाई इलेवन बच गया। फिर मल्टीप्लाई करेंगे, five by eleven multiply sixty कर देंगे, फिर कैंसिल नहीं होता, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो क्या आ जाएगा थ्री हंड्रेड डिवाइडेड बाई इलेवन। फिर इलेवन से करेंगे क्या आ जाएगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, Eight zero, eleven seven जा सेवेंटी सेवन, फिर थ्री आ जाएगा। लेकिन हमें इससे आगे तो सॉल्व ही नहीं करना, यहाँ तक ही करके छोड़ देंगे हम twenty two seven double dash. तो हमारे पास क्या आ जाएगा, two twenty nine degree five minute twenty seven second approximately. क्यों? क्योंकि हमारे पास कंप्लीटली डिवाइड नहीं आया, इसीलिए हम क्या लिखेंगे इसको, अप्रोक्सीमेटली। नेक्स्ट है five pi by three radians, five pi by three multiply radians को कन्वर्ट करेंगे one eighty by pi, pi से पाई कैंसिल हो जाएगा, थ्री से सिक्सटी पे कैंसिल होगा, सिक्सटी की और फाइव की मल्टीप्लाई थ्री हंड्रेड डिग्री। नेक्स्ट है seven pi by six radians, seven pi by six multiply one eighty by pi, pi से पाई कैंसिल, सिक्स से थर्टी पे कैंसिल, थर्टी और सेवन की मल्टीप्लाई two hundred ten degree. Next है हमारे पास question number three, a wheel makes 360 revolution in one minute. एक जो पहिया है वो एक मिनट के अंदर 360 रिवॉल-, 360 रिवॉल्यूशन करता है, मीन्स 360 राउंड लगाता है। Through how many radians, how many radians, कितने radians does it turn in one second, one second के अंदर वो कितने रेडियंस में कन्वर्ट करके दिखाना है हमें, ठीक है, in one second. Number of revolution in one minute, one minute में कितने रिवॉल्यूशन करता है, 360 रिवॉल्यूशन। अब हमें सेकंड में निकालना है तो पहले हम वन सेकंड का निकाल लेंगे। Number of revolution in one second, एक सेकंड में कितना रिवॉल्यूशन करता है, 360 डिवाइडेड बाई 60, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगी, सिक्स से सिक्स कितना आ जाएगा हमारे पास है सिक्स डिग्री। कितना करता है रिवॉल्व, सिक्स सॉरी सिक्स, एक सेकंड के अंदर कितने रिवॉल्यूशन करता है, सिक्स रिवॉल्यूशन, ठीक है। उसके बाद वन रिवॉल्यूशन किसके इक्वल है, 360 के। एक रिवॉल्यूशन का मीनिंग क्या है, आपको रिवॉल्यूशन का मीनिंग क्या है, ये जो पहिया है यहाँ से स्टार्ट करता है और राउंड लगाते लगाते ऐसे ही तो आता है हमारे पास। जब ये ऐसे रिवॉल्व करके आता है वापस तो टोटल कितने डिग्री का एंगल बन जाता है, ये हमारे पास है 360 का एंगल बनता है ना हमारे पास। जब राउंड कंप्लीट करता है तो वन रिवॉल्यूशन, एक रिवॉल्यूशन में कितना होता है, 360 डिग्री होता है। 360 को हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई, पाई हमारे पास 180 होता है, 180 और टू की मल्टीप्लाई वापस 360 डिग्री आ गया, तो इसको हम क्या लिख देंगे, टू पाई रेडियंस। और सिक्स रिवॉल्यूशन में क्या आ जाएगा, six multiply two pi, six two जा ट्वेल्व पाई रेडियंस। तो कितने में कितने लगाएगा वन सेकंड के अंदर, ट्वेल्व पाई रेडियंस। नेक्स्ट है question number four, find the degree measure of the angle. Degree measure हमें क्या फाइंड करना है, degree of the angle subtended at the centre of a circle of a radius. Radius क्या दे रखी है, हंड्रेड centimetre. By an arc of length 22 centimetre. हमें डिग्री मेजर फाइंड करना है किसका? एंगल का। एंगल हम फाइंड करेंगे। हमें क्या क्या दिया हुआ है? एक रेडियस दी हुई है और एक आपको क्या दिया? आर्क ऑफ लेंथ। introduction में हमने इसका फॉर्मूला भी पढ़ा था। लेंथ ऑफ आर्क हमारे पास कितना है? 22 सेंटीमीटर। रेडियस कितनी है? 100 centimetre. Let theta be the an angle. मान लिया हमारे पास थीटा क्या है? एंगल। तो थीटा का फॉर्मूला क्या है? L by R. Length of arc divided by radius. Radians आ जाएगा हमारे पास। अब फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे हम, theta by L, theta is equal to L by R. L की वैल्यू कितनी है? 22, लेंथ ऑफ आर्क, और आर हमारे पास कितना? 100, 2 से 11, 2 से 50, क्या आ जाएगा? 11 बाई 50 रेडियंस। अब रेडियंस को हम कन्वर्ट करेंगे किसके अंदर? डिग्री के अंदर, क्योंकि फाइंड द डिग्री मेजर है हमारे पास। अब 11 बाई 50 रेडियंस को डिग्री में कन्वर्ट करेंगे 180 बाई पाई, 0 से 0 कैंसिल हो जाए, क्या आ जाएगा? 11 बाई 5 मल्टीप्लाई 18 मल्टीप्लाई पाई को हम क्या लिखेंगे? 7 बाई 22। अब 11 टू जा 22, 2 से कैंसिल कर दिया, 9 पे आ जाएगा हमारे पास, 9 सेवन जा 63 बाई 5 डिग्री। अब इसको हम कन्वर्ट करेंगे उसी मेथड से, 12 डिग्री 36 मिनट्स। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 6। इन इस सर्कल ऑफ डायमीटर 40 सेंटीमीटर, एक सर्कल है जिसका डायमीटर 40 सेंटीमीटर है। The length of a chord is 20 centimetre और उसी के अंदर एक लेंथ ऑफ कॉर्ड दी हुई है 20 centimetre. Find the length of minor arc of the chord. Chord की माइनर आर्क है जो, उसकी लेंथ फाइंड करेंगे हम। कैसे फाइंड करेंगे? देखो माइनर आर्क और मेजर आर्क। माइनर आर्क क्या है हमारे पास? ए से बी तक जो हमारे पास ये आर्क है, ये क्या है? माइनर आर्क। और मेजर आर्क बोल देगा तो हमारे पास ये जो बचेगी क्या बचेगी? Major arc. Radius of circle क्या आ जाएगा? 40 हमारे पास क्या है? डायमीटर। डायमीटर का हम हाफ कर देंगे तो क्या आ जाएगा? रेडियस ऑफ सर्कल। 2 से कैंसिल कर दिया, 20 centimetre. Chord A B, chord A B जो हमने ड्रॉ कर रखी है एक लाइन, उसकी हमारे पास कितनी देर की length? 20 centimetre. In triangle A O B, ये भी रेडियस ये भी रेडियस, ये दोनों 20 और ये भी 20। जब हमारे पास सभी साइड्स इक्वल हैं तो सभी एंगल भी इक्वल होंगे, और जब सारे एंगल इक्वल होते हैं तो कौन सी ट्रायंगल होती है? Equilateral triangle. And equilateral triangle का हर एक एंगल 60 डिग्री का होता है। In triangle AOB, OA is equal to AB is equal to OB. So triangle is equilateral, each angle is 60 degree. अब हर एक एंगल 60 डिग्री का है तो हम देखते हैं कैसे करेंगे। ए बी मान लिया, आर्क ए बी है जो हमारे पास, ये हमने कितनी मान ली? L centimetre. थीटा हमारे पास कितना है? 60 डिग्री। 60 डिग्री को हम रेडियंस में कन्वर्ट करेंगे, 60 मल्टीप्लाई पाई बाई 180, 0 से 0 कैंसिल, 6 से कर देंगे pi by 3 radians. R is equal to कितना दे रखा है? 20 centimetre. Length of arc, R theta, R 20 है, थीटा हमारे पास पाई बाई 3 मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या आ जाएगा? 20 पाई बाई 3 सेंटीमीटर रेडियंस क्या आ जाएगी हमारे पास? Arc of A B.
नेक्स्ट है question number six, if in two circles arc of the same length, हमारे पास दो सर्कल दिए हुए हैं और दोनों की arc of arc of same length दे रखी है कि दोनों में जो आर्क बनी है उसकी लेंथ सेम है। सबचैन एंड एंगल, और एंगल कितने कितने डिग्री का है, 60 एंड 75 degree at the centre, centre पे। Find the ratio of their radius, दोनों से सर्कल्स की रेडियस की रेशियो फाइंड करेंगे। कैसे, let radius of two circle भी हमने रेडियस मान ली R one and R two, और लेंथ है वो हमने क्या मान ली एल। क्यों, क्योंकि ये दे रखा है arc of the same length, दो, दोनों सर, जो सर्कल्स हैं दोनों की आर्क ऑफ सेम लेंथ दे रखा है, तो दोनों सर्कल्स की जो लेंथ है उसकी आर्क हमने, आर्क की लेंथ हमने क्या मान ली L. In first circle, first circle में theta is equal to 60 degree है, 60 को कन्वर्ट कर दिया पाई बाई 180, तो कैंसिल होके क्या आ जाएगा पाई बाई 3 रेडियंस। फिर फॉर्मूला क्या, L is equal to R theta, R is equal to, हमें रेडियस निकालना है तो थीटा को इधर लेके आएँगे, L by theta, L as it is रहेगा, थीटा क्या है पाई बाई 3, इसको ऊपर लेके आएँगे थ्री एल बाई पाई, इसको हमने दे दिया इक्वेशन नंबर 1। नेक्स्ट है in second circle, second circle में कितने का दे रखा है थीटा 75 डिग्री, 75 मल्टीप्लाई पाई बाई 180, कैंसिल करके क्या आ जाएगा 5 पाई बाई 12 रेडियंस। फिर are to का हमारे पास फॉर्मूला क्या है एल बाई थीटा, एल हमारे पास एज it is है, थीटा 5 पाई बाई 12, ऊपर लेके जाएँगे L multiply 12 by 5 pi, twelve L by five pi, इसको इक्वेशन नंबर 2 दे देंगे हम नाम। रेशियो निकालनी है हमें R one by R two, तो R one ratio R two लिखो या R one by R two. Are one हमारे पास क्या था three L by pi, by में are to है तो मल्टीप्लाई में आएगा, कन्वर्ट हो गया, फाइव पाई ऊपर आ जाएगा, ट्वेल्व एल, एल से एल कैंसिल, थ्री फोर जहाँ ट्वेल्व, पाई से pi cancel, five pi by five by four, तो आर वन और are to की रेशियो हमारे पास क्या आ जाएगी फाइव रेशियो फोर। नेक्स्ट है question number 7, find the angle in radians, angle in radians through which a pendulum, एक पेंडुलम आपको दिया हुआ है, swings if its length is 75 centimetre, एक पेंडुलम दे रखा है और उसकी क्या दे रखी है लेंथ कितनी दे रखी है 75 centimetre, and the tip describes on arc of length. एक पेंडुलम दिया हुआ है उसको अगर हमने ऐसे लटका रखा है तो ऐसे ही पेंडुलम करता है ना हमारे पास में। अब देखो आर हमें कितना दे रखा है 75 सेंटीमीटर, और इन्होंने फर्स्ट में क्या दे दिया लेंथ दे रखी, आर्क ऑफ लेंथ कितनी दे दी 10 सेंटीमीटर, रेडियस हमारे पास कितनी 75, तो हम एंगल निकाल देंगे। क्या फॉर्मूला है theta is equal to L by R, L हमारे पास 75 है, आर हमारे पास, सॉरी एल हमारे पास 10 सेंटीमीटर, are हमारे पास 75 है, फाइव टू जा टेन और फाइव से कर देंगे fifteen, two by fifteen radians. Second में हमें क्या दे रखा है एल हमें 15 सेंटीमीटर दे रखी, आर हमारे पास वही है 75, क्या आ जाएगा fifteen by seventy five, fifteen one जा फिफ्टीन फाइव जा वन बाई फाइव रेडियंस।
एल हमें 21 सेंटीमीटर दे रखी है, L by R, L twenty one by seventy five, three से कैंसिल कर देंगे, थ्री सेवन जा ट्वेंटी फाइव, थ्री से ट्वेंटी फाइव पे कैंसिल हो जाएगा, seven by twenty five radian से। ये थी हमारी exercise 3.1। Okay, thank you.